Hello friends, welcome to career expert. आज हम लोग History के Top 50 questions डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर हम प्रीवियस क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो पहले भी एग्जाम में आए हुए हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस की आने की संभावना बहुत ही ज़्यादा होती है। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न आपका है कि जंतर मंतर का निर्माण किसने किया था? तो चलिए थोड़ा सा जंतर मंतर के बारे में समझ लेते हैं। तो जंतर मंतर एक खगोलीय वेधशाला है, ठीक है। अब देखिए जय सिंह जी ने 1724 में 1724 में निर्माण करवाया था। अब देखिए प्राचीन भारत की वैज्ञानिक प्रगति के प्रमाण के रूप में ये जाना जाता है। और दिल्ली, जंतर मंतर का निर्माण दिल्ली, अब दिल्ली के अलावा उज्जैन, वाराणसी और मथुरा में भी इसी टाइप का निर्माण करवाया गया था। तो ये हो गई छोटी सी जानकारी जंतर मंतर को लेकर के। अब दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु किनको मानते थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी को। महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु किनको मानते थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी को। तीसरा प्रश्न, साइमन कमीशन पहली बार भारत कब आया था? 3 फरवरी 1928 को, 1928। साइमन कमीशन पहली बार भारत कब आया था? 3 फरवरी 1928 को। चौथा प्रश्न, कांग्रेस पार्टी ने किस वर्ष पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया था? तो आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। कांग्रेस पार्टी की स्थापना कब हुआ था? 1885 में। कांग्रेस पार्टी ने किस वर्ष पूर्ण स्वराज, ठीक है, जब भी पूर्ण स्वराज की बात होगी, कांग्रेस पार्टी ने किस वर्ष पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया था? तो आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, 1929। पांचवा प्रश्न, वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस भारतीय इतिहास से संबंधित है, जालियांवाला बाग त्रासदी। इस दिन को सर कोई भी भारतीय नहीं भूल सकता है। बेहद ही दुखद भरा दिन हमारे देश के उन निहत्थे लोगों को सर गोली से मार दिया गया था। वर्ष 1919 अमृतसर जालियांवाला बाग हत्याकांड, जनरल ओ डायर, यही वो अंग्रेज था जिसके आदेश से ये दुर्घटना हुई थी जिसमें हजारों लोग मारे गए थे। छठा प्रश्न है, वंदे मातरम गीत किसकी रचना है? बंकिम चंद्र चटर्जी की। तो देखिए यहाँ पे वंदे मातरम गीत है, गाने में भैया कितना समय लगता है? 65 सेकेंड। और जो राष्ट्रगान है ना, जन गण मन, उसको गाने में कितना समय लगता है? 52 सेकेंड। और राष्ट्रगान को किसने लिखा है ये भी आपको बिल्कुल मालूम है, रविंद्रनाथ टैगोर जी। और अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, सातवां प्रश्न, अलग पाकिस्तान देश के लिए आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? मुहम्मद अली जीना ने। अलग पाकिस्तान यानी कि इन्हें को भारत से बंटवारा चाहिए था भाई कि चलो करो तो चलो लो भाई। अलग पाकिस्तान देश के लिए आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? मुहम्मद अली जीना ने। ओके, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न बेहद इंपॉर्टेंट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचासी ईस्वी। ये तो कई बार पेपर में आपका आया हुआ है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं। कौन से प्रसिद्ध भारतीय नेता सीमांत गांधी के रूप में जाने गए हैं? देख रहे हैं ना भाई, क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। देखिए पहले आप, कौन से प्रसिद्ध भारतीय नेता सीमांत गांधी के रूप में जाने गए हैं? खां अब्दुल गफ्फार खां। अगला प्रश्न आपका दसवां है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? अब द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ उनचालीस में। खत्म कब हुआ? 1945 में। कितने वर्षों तक चला? छह साल तक, और इसमें इकसठ देशों ने भाग लिया था। सब पॉइंट याद रखिएगा। द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ उनचालीस में। खत्म कब हुआ? 1945 में। छः साल चला और इकसठ देशों ने भाग लिया। क्वेश्चन नंबर इलेवन, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ बनवाई? श्रीरंगपट्टनम में। टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई? श्रीरंगपट्टनम में। अगला प्रश्न आपका है, इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक कौन है? अबुल कलाम आजाद साहब जी। इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक कौन है? अबुल कलाम आजाद। अबुल कलाम आजाद। तेरह नंबर, लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? अरविंद घोष। लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? अरविंद घोष। अगर क्वेश्चन सर आपको अच्छे लग रहे होंगे तो भैया एक लाइक जरूर कर लीजिएगा और सेशन को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। चौदह नंबर, महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री नियुक्त किस वर्ष किया गया? अठारह सौ अंठावन में, वन एट फाइव एट। पंद्रह नंबर, कला की गंधार शैली किसके शासनकाल में फली फूली? कुषाणों के समय। अब याद रखिए क से कला और क से कुषाण, ये ट्रिक थोड़ी सी है, काम कर जाएगा। कला की गंधार शैली किसके शासनकाल में फली फूली? कुषाणों के समय में। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं भैया, सिंधु सभ्यता का क्वेश्चन आपका आ गया, किस काल में पड़ता है? प्रागैतिहासिक काल में। सिंधु सभ्यता किस काल में पड़ता है? प्रागैतिहासिक काल में। अगला प्रश्न आपका है सत्रह नंबर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आठ सौ से छह सौ ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? एट हंड्रेड से छः सिक्स हंड्रेड ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? उत्तर वैदिक कालीन संस्कृति का युग, जिस समय में ब्राह्मण संस्कृति का बोलबाला था। और अगला प्रश्न आपके लिए अठारह नंबर, बोगाज कोई का महत्व। ये बोगाज कोई क्या था भैया, चलिए बढ़िया से समझते हैं। वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें वैदिक देवी एवं देवताओं का वर्णन मिलता है। किसमें? बोगाज कोई। इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें वैदिक देवी एवं देवताओं का वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न डबल स्टार कर लीजिएगा, गायत्री मंत्र किस पुस्तक में लिखा मिलता है भैया? ऋग्वेद में। और वेद कितने हैं? चार। बीसवां आपका प्रश्न है कि संगम युग में उर यूर किस लिए विख्यात था? कपास के व्यापार का महत्वपूर्ण केंद्र। संगम युग में उर यूर किस लिए विख्यात था? तो आंसर हो जाएगा कपास के व्यापार का महत्वपूर्ण केंद्र। अगला प्रश्न डबल स्टार कर लीजिएगा, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? मक्खली गोसाल। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? मक्खली गोसाल। और अगला प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, 22 नंबर, भागवत संप्रदाय के विकास में किसका then अत्यधिक था? तो आंसर आपका हो जाएगा गुप्त शासन काल में। भागवत संप्रदाय जब भी आपका क्वेश्चन आएगा तो आंसर आप क्या लीजिएगा, मतलब सबसे ज्यादा विकास जो हुआ ना वो गुप्त शासन काल में हुआ। और अगला प्रश्न आपके लिए है 23 नंबर, किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पर फैला हुआ था? किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पर फैला हुआ था? तो रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा आप क्या, चंद्रगुप्त का प्रभाव, ठीक है, रुद्र था, याद रखिएगा चंद्रगुप्त का प्रभाव कैसा था? रुद्र था। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करते हैं, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, भाब्रू स्तंभ। केवल वह स्तंभ, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि एक ही स्तंभ के बारे में जिक्र है जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, भाब्रू स्तंभ। 25 नंबर, उस स्रोत का नाम बताइए जो प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन है, मिलिंद पन्हो। उस स्रोत का नाम बताइए जो प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन है, मिलिंद पन्हो। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, 26 नंबर, किस वंश ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया? तो गुप्त वंश। गुप्त वंश जो है ना वो मंदिर बहुत बने थे, ब्राह्मणों को बहुत अधिक दान गांवों को भी दिया जाता था, पैसे भी बहुत सारे जो जमीन होते थे वो भी मिलते थे। किस वंश में भैया? गुप्त वंश में। मंदिरों का निर्माण अगर पूछेगा सबसे ज़्यादा किस वंश में हुआ तो आंसर गुप्त वंश। 27, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्धृत हुई? उत्तर वैदिक काल। याद रखिएगा अछूत की अवधारणा उत्तर वैदिक काल।
अट्ठाईस नंबर आपका है कि भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम इक्ता प्रदान किया था? शमसुद्दीन इल्तुतमिश को। ट्वेंटी नाइन, किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई? तो अलाउद्दीन खिलजी। किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई? अलाउद्दीन खिलजी। तीसवां आपका प्रश्न है कि सल्तनत काल के सिक्के टंका, ससगानी एवं जीतल किन धातुओं से बने थे? तो चांदी और तांबा, याद रखिएगा चांदी और तांबा। सल्तनत काल के सिक्के टंका, ससगानी एवं जीतल किन धातुओं से बने थे? तो चांदी और तांबा से। अगला प्रश्न आपके लिए thirty one number, double star कर लीजिएगा। बारह मासा की रचना किसने की थी? मलिक मोहम्मद जायसी जी ने। बारह मासा की रचना किसने की थी? मलिक मोहम्मद जायसी जी ने। बत्तीस नंबर, विजयनगर साम्राज्य के वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? भू राजस्व। विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य व्यवस्था क्या थी? भू राजस्व। थर्टी थ्री नंबर, पानीपत का युद्ध, ये तो आप बिल्कुल याद कर लीजिएगा, हर एग्जाम में आपका क्वेश्चन आता है। पंद्रह सौ छब्बीस में पहला युद्ध, दूसरा आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देना है, और तीसरा हुआ था भैया सत्रह सौ इकसठ में। तो पानीपत के दूसरा युद्ध कब हुआ था, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो पानीपत के युद्ध में बाबर के जीतने का मुख्य कारण क्या था? उसकी सैन्य कुशलता। अगला प्रश्न आपका है थर्टी फोर, जब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? तो आंसर हो जाएगा अकबर की। जब्ती प्रणाली अकबर। पैंतीस नंबर, जवाबित का संबंध किससे था? जवाबित, जवाबित का संबंध राज्य के कानून से है, जो कि मुगल शासन की देन थी। अगर जवाबित पूछता है तो मुगल शासन की देन थी और राज्य के कानून से संबंधित ये बात थी। थर्टी सिक्स, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? तो ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ कांधार था। क्या था? कांधार। आगे समझते हैं। यह बाबर के समय से ही लगातार संघर्षरत क्षेत्र रहा था। कंधार अकबर के शासनकाल तक मुगल साम्राज्य का हिस्सा था, परंतु जहांगीर के समय की प्रमुख घटना है कंधार का भारत के हाथ से निकलना। सोलह सौ बाईस ईस्वी में ईरान के शाह अब्बास वन, जो जहांगीर का मित्र शासक भी था, कंधार पर कब्जा कर लिया। शाहजहां के काल में स्पष्ट रूप से कंधार मुगलों के हाथ से निकल गया। तो पूछेगा कि भाई कंधार मुगलों के हाथ से किसके समय निकला, तो आंसर हो जाएगा शाहजहां। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। दो अस्पा सिंह अस्पा प्रथा किसने शुरू की थी? तो आंसर हो जाएगा जहांगीर ने। थर्टी एट, सरंजामी प्रथा किससे संबंधित थी? तो ये था भैया सरंजानम गांव से प्रारंभ हुई थी। इस प्रथा के तहत सैनिकों, हवलदारों तथा अन्य लोगों का सरंजाम गांव के राजस्व में एक निश्चित धनराशि का भुगतान किया जाता था। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में 1612 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? सूरत में। ये तो भाई सभी लोगों को मालूम होगा, लेकिन याद रखिएगा भारत में 1612 ये आपको नहीं मालूम होगा। ये क्वेश्चन यहाँ से आपका बन जाता है कि अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की, लेकिन यहाँ पे मैंने ऐड किया है भारत में 1612 में, तो आंसर हो जाएगा सूरत। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, 40 नंबर, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित की थी? वासुदेव बलवंत फड़के ने। महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित की? वासुदेव बलवंत फड़के। 41 अठारह सौ अठहत्तर one save one eight seven eight का वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने रद्द कर दिया था? लॉर्ड रिपन ने। 1878 का वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया? लॉर्ड रिपन ने। 42 अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? तारकनाथ दास ने। Very very important question. America में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया? तो फ्री हिंदुस्तान क्या है भैया? अखबार है। कहाँ पे? अमेरिका में। किसने शुरू किया? तारकनाथ दास ने। क्वेश्चन नंबर 43, गदर क्रांति, ठीक है, गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? तो सबसे महत्वपूर्ण कारण था कोमागाता मारू घटना थी। प्रथम महायुद्ध के दौरान कोमागाता मारू नामक जहाज से भारतीय यात्री भारत आ रहे थे, लेकिन अंग्रेजों ने इस जहाज को आने से रोक दिया था। बस इसी विरोध में गदर क्रांति का आरंभ हुआ था। क्वेश्चन नंबर 44 की बात करते हैं, किस अधिवेशन में होम रूल समर्थक अपनी राजनीतिक शक्ति का सफलतापूर्वक प्रदर्शन कर सके? कांग्रेस का 1916 का लखनऊ अधिवेशन। 44 क्वेश्चन डबल स्टार, किस अधिवेशन में होम रूल समर्थक अपनी राजनीतिक शक्ति का सफलतापूर्वक प्रदर्शन कर सके? कांग्रेस का 1916 का लखनऊ अधिवेशन। और अगला प्रश्न आपका है 46, 45 नंबर, इंडियन अनरेस्ट के लेखक कौन थे? वैलेंटाइन सीरोल। इंडियन अनरेस्ट के लेखक कौन थे? Valentine Chirol. Question number 46 की बात करते हैं, 1917-18 में अहमदाबाद में गांधी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? तो औद्योगिक कर्मियों ने हिस्सा लिया था। 47 की बात करते हैं तो 1920 की खिलाफत समिति की सभा किस शहर में संपन्न हुई? इलाहाबाद। 1920 की खिलाफत समिति की सभा किस शहर में संपन्न हुई थी? तो इलाहाबाद।
48, अवध के एका आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? जमींदारों के अधिकारों की रक्षा करना। अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? जमींदारों के अधिकारों की रक्षा करना। क्वेश्चन नंबर 49 बात करते हैं, नाई धोबी बंद सामाजिक बॉयकॉट का एक स्वरूप था जो उन्नीस सौ उन्नीस में किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया। और लास्ट क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आईएनए किसके दिमाग की उपज थी और किसने इसकी स्थापना की? तो आंसर आपका हो जाएगा मनमोहन सिंह जी। यहाँ पे बात की है मोहन सिंह जी। तो यहाँ पे क्वेश्चन हो गए टॉप 50 प्रीवियस पेपर के, ठीक है, History के टॉप 50 क्वेश्चंस, इसे आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा और दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।